परिवार वाद खत्म कर विकास की राजनीती शुरू की है माता हो भाई हो बैनों वो कामों की सुची थोड़ी कस्यप जी ने समझाई है थोड़ी भार्दवा जी ने भी समझाई है मैं बाद में बात करूँगा मगर मैं एक बात करना है भादपा का मुकाबला कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी में माँ बेटे के अलावे कुछ बचा है क्या बचा है अरे भई सिर्फ दिल्ली में नहीं यहाँ पर भी माँ बेटे के अलावे कुछ नहीं बचा है एक कॉंग्रेस पार्टी एक वीर भुमी देव भुमी का हिमाचल देश के नक्षे में छोटा राज्य भले ही हो लेकिन यहां का इतिहास गौरव शाली रहा है लिहाजा अमित शाह ने रैली को संबोधित करते हुए सेना और कश्मीर से धारा 370 हटाने के फैसले पर बोलना नहीं भूले माता हो भाई हो बेनों धारा 370 है कई सालों से 65 साल से नहरू जी ने जो समस्या रख कर गए थे कॉंग्रेस पार्टी घोदई में रख कर बज्चे की तरह उसको सहलाती थी ना जाने क्यूं धारा 370 जो अमारे सम्विदान निर्माताओं ने कहा था कि यह टेंपरररी है इसको हटाते ने आपने मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया पांच अगस्त 2019 को सम्विदान में से जारा 370 और 35 का पन्ना भाड़ने का काम नरेटर को भी दिए वहीं कॉंग्रेस भी इस चुनाफ मैदान में सत्ता वापसी की पुर्जोर कोशिश पर रही है कॉंग्रेस के स्टार प्रजारक पूर्व केंद्री ये मंत्री सचिन पाइलिट ने उना के कुटलेहर विधान सभा में अपने प्रत्याशी के लिए वोट मांगा और बीजेपी की चुनाओतियों से कैसे लड़ना है इसका मंत्र अपने कार्यकरताओं को दिया लगों को गणाओतियों सब्सक्राइब गलेज अंपने वोट दाल के पड़ना है किसान आंदोलन कर रहेे, नौजवान सड़कों पर है कोवर्ड में जो मारा मारी हुई सब ने देखी है विरस्थाओं को समझने के लिए हमें नित्यत का परिवर्तन करना पड़ेगा और मैं पिसले महीने पर से हम देख रहे हैं हिमाचल परदेश की जनता ने मन बना लिया कि बदलाव होगा और 12 तारिक को यहां पर सत्ता परिव पहुचता है यह अभी देखने वाली बात होगी ब्यूरो रिपोर्ट सुय समाचार